नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम इतिहास से संबंधित कुछ प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हमें हम बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला हमारा प्रश्न है कि हिंदू विधि पर आधारित पुस्तक मिताक्षरा किसने लिखी। ठीक है, तो हिंदू विधि पर आधारित है और पुस्तक का नाम है मिताक्षरा। तो हमें बताना है कि मिताक्षरा पुस्तक को किसने लिखा। इसके लिए ऑप्शन ए है नयचंद्र, ऑप्शन बी है अमोघ वर्ष, ऑप्शन सी है विज्ञानेश्वर और ऑप्शन डी है कंबन। तो इसका जो सही आंसर है वह है विज्ञानेश्वर। ठीक है, तो जो मिताक्षरा पुस्तक है इस मिताक्षरा पुस्तक को लिखा है विज्ञानेश्वर ने। ठीक है, और जो मिताक्षरा पुस्तक है यह हिंदू विधि पर आधारित पुस्तक है, तो यह आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं कि निम्न में से भारत पर प्रथम आक्रमणकारी कौन था। ठीक है, भारत पर प्रथम आक्रमणकारी कौन था ये हमें बताना है। इसके लिए ऑप्शन ए है कुतुबुद्दीन ऐबक, ऑप्शन बी है महमूद गजनवी, ऑप्शन सी है मोहम्मद बिन कासिम और ऑप्शन डी है मोहम्मद गौरी। तो इसका जो सही आंसर है वह है मोहम्मद बिन कासिम। ठीक है, तो भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम जो आक्रमणकारी था वह था मोहम्मद बिन कासिम। आगे बढ़ते हैं कि निम्न में से समरांगण सूत्रधार का विषय क्या है। ठीक है, समरांगण सूत्रधार, ऑप्शन ए स्थापत्य शास्त्र, ऑप्शन बी खगोल विज्ञान, ऑप्शन सी योग शास्त्र और ऑप्शन डी काव्य शास्त्र। तो इसका जो सही आंसर है वह है स्थापत्य शास्त्र। ठीक है, तो जो समरांगण सूत्रधार है इसका जो विषय है वो है स्थापत्य शास्त्र। ठीक है, तो जो यह जो है समरांगण सूत्रधार यह लिखी किसने है, तो इसकी रचना की है धार के परमार राजा भोज ने। किसने? परमार राजा थे भोज, इन्होंने के द्वारा ही इस पुस्तक को लिखा गया जिसका नाम है समरांगण सूत्रधार और इसमें स्थापत्य कला के बारे में बताया गया है। अगला प्रश्न है कि उसकी मृत्यु से धारा नगरी, विद्या और विद्वान तीनों ही निराश्रित हो गए, यह उक्ति किस शासक के संबंध में है। ठीक है, option A Bhoj Parmar, option B Mihir Bhoj, option C Sindhuraj और ऑप्शन डी भूज। तो इसका जो सही आंसर है वह है भोज परमार। ठीक है, तो भोज परमार के बारे में कहा जाता है कि जब राजा भोज की मृत्यु हो गई तो उससे धारा नगरी, विद्या और विद्वान तीनों ही क्या हो गए, तीनों ही निराश्रित हो गए। और इनके बारे में कुछ पंक्तियां और बोली जाती हैं जो कि हैं कि धारा निराधारा निरालंबा सरस्वती पंडिता खंडिता सर्वे भोज राजे दिवंगते। ठीक है, यानी भोज राजा की दिवंगति से सब कुछ निराश्रित हो गया, चाहे वो धारा नगरी हो, चाहे वो विद्या हो या विद्वान हो। ठीक है, एक बार और सुन लीजिए, आद्य धारा निराधारा निरालंबा सरस्वती पंडिता खंडिता सर्वे भोज राजे दिवंगते। आगे बढ़ते हैं कि किस शासक ने कालिंजर के अजेय दुर्ग का निर्माण कराया। ठीक है, कालिंजर में दुर्ग यानी किला बना हुआ है, इस किले का निर्माण किस शासक ने कराया ये हमें बताना है। इसके लिए ऑप्शन ए है नन्नुक चंदेल, ऑप्शन बी है यशोवर्मन, ऑप्शन सी है धंगदेव और ऑप्शन डी है गंडदेव। तो इसका जो सही आंसर है वह है धंगदेव। ठीक है, तो जो कालिंजर का दुर्ग है, इस कालिंजर के दुर्ग का निर्माण कराया धंगदेव ने। ठीक है, और जो धंगदेव थे ये यशोवर्मन के पुत्र थे। ठीक है, तो यह आपको याद रख, याद रखना है कि यशोवर्मन के पुत्र थे धंगदेव और इन्होंने ही कालिंजर के किले का निर्माण कराया। ठीक है, और धंगदेव ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। किसकी उपाधि धारण की? महाराजा धीराजा की उपाधि धारण की। और धंगदेव के शासनकाल में ही खजुराहो के मंदिरों का निर्माण इन्हीं के समय में हुआ, धंगदेव के समय में। आगे बढ़ेंगे कि चंदावर का युद्ध किसके मध्य हुआ था। ठीक है, चंदावर का युद्ध हमें बताना है कि किसके किसके मध्य हुआ था, इसको हमें बताना है। इसके लिए ऑप्शन ए है पृथ्वीराज और मोहम्मद गौरी, ऑप्शन बी है भीम और मोहम्मद गौरी, ऑप्शन सी है जयचंद्र और मोहम्मद गौरी, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है जयचंद्र और मोहम्मद गौरी। ठीक है, तो चंदावर का युद्ध हुआ था, ये कब हुआ था? यह हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे में। ठीक है, ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ था और जयचंद और मोहम्मद गौरी के बीच में हुआ था। ठीक है, तो जो जयचंद थे कन्नौज के राजा थे और मोहम्मद गौरी, इन दोनों के बीच में हुआ था। और इसमें क्या हुआ था कि जयचंद की हार हुई थी और जयचंद क्या हो गए थे, खत्म भी हो गए थे, यानी मर गए थे। ठीक है, तो कब हुआ था? ग्यारह सौ चौरानवे में। आगे बढ़ेंगे कि किस पर स्वामित्व के लिए पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट के बीच त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ। ठीक है, पाल राजाओं, प्रतिहार राजाओं और राष्ट्रकूट राजाओं के बीच में एक लड़ाई हुई जिसको त्रिपक्ष त्रिपक्षीय संघर्ष के रूप में जाना जाता है। यह किस राज्य पर या किस जगह पर स्वामित्व के लिए यह हुआ? इसके लिए ऑप्शन ए है पाटलिपुत्र, ऑप्शन बी है कन्नौज, ऑप्शन सी है दिल्ली और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है कन्नौज। ठीक है, तो कन्नौज पर अधिकार करने के लिए पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट इन तीनों राजाओं के बीच में त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ। ठीक है, तो इसी को और इसमें क्या हुआ कि अंत में प्रतिहार जो राजा हैं उन्हीं की जीत हुई।
तो यह भी आपको याद रखना है, ठीक है। गुजरात के थे प्रतिहार राजा और बंगाल के थे पाल राजा और दक्कन के थे राष्ट्रकूट राजा। इन तीनों के बीच में बार बार लड़ाई हुई, जिसको हम त्रिपक्षीय संघर्ष के रूप में जानते हैं। कन्नौज के लिए यह लड़ाई होती रही और अंत में प्रतिहार राजाओं को उसमें विजय मिली। आगे बढ़ेंगे कि पाल वंश का संस्थापक कौन था, ठीक है। पाल वंश, इस पाल वंश का संस्थापक कौन था ये हमें बताना है। इसके लिए ऑप्शन ए है गोपाल, ऑप्शन बी है धर्मपाल, ऑप्शन सी है देवपाल और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो पाल वंश, पाल वंश का संस्थापक था गोपाल, ठीक है। अगर हम बात करें कि पाल वंश की राजधानी कहाँ थी, तो पाल वंश की राजधानी थी मुंगेर। कहाँ पर थी? मुंगेर थी पाल वंश की राजधानी। तो यह भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे कि राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था। राष्ट्रकूट वंश, ये दक्कन का राष्ट्रकूट वंश था, इसका संस्थापक कौन था ये हमें बताना है। इसके लिए ऑप्शन ए है दंती दुर्ग, ऑप्शन बी है गोविंद तृतीय, ऑप्शन सी है कृष्ण और ऑप्शन डी है इंद्र। तो इसका जो सही आंसर है वह है दंती दुर्ग, ठीक है। तो राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक जो था वह था दंती दुर्ग, ठीक है। दंती दुर्ग ने किसको पराजित किया था? चालुक्य राजाओं को पराजित किया था और उसके बाद राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की थी। कब की थी? 736 ईस्वी में। तो यह भी आपको याद रखना है, ठीक है। और जो दंती दुर्ग था इसने महाराजा धीराज, परमेश्वर और परम भट्टारक की उपाधि धारण की थी। अगर हम बात करें राष्ट्रकूट वंश की राजधानी की, तो यहाँ की राजधानी थी मान्यखेत। कहाँ थी? मान्यखेत यहाँ की राजधानी थी। आगे बढ़ेंगे कि मोढेरे, मोढेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है, ठीक है। हमें बताना है कि जो मोढेरा का सूर्य मंदिर है यह किस राज्य में स्थित है। Option A Bihar, option B Gujarat, option C Orissa और ऑप्शन डी बंगाल, ठीक है। तो जो मोढेरा का सूर्य मंदिर है यह गुजरात राज्य में स्थित है। अगर हम बात करें कि जो मोढेरा का सूर्य मंदिर है इसको किसने निर्माण कराया था, इसका निर्माण किसने कराया था, तो कब कराया था? 1026 ईस्वी में, ठीक है। सोलंकी वंश के राजा थे और राजा का नाम था भीमदेव प्रथम। कौन था? भीमदेव प्रथम राजा का नाम था 1026 ईस्वी में। और उस मोढेरा के सूर्य मंदिर का निर्माण कराया। और जो मोढेरा का सूर्य मंदिर है यह किस राज्य में स्थित है? तो यह गुजरात राज्य में स्थित है। थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।